दोसो ये है Poco C65, ये एक budget 4G smartphone है, इसका जो pricing है ये है under Rs. 10,000, launch price जो है ये और भी कम है और अगर आप offers के लिए जाएंगे तो जो pricing है ये और भी कम हो जाता है, इस Poco C65 का जो pricing है ये शुरू होता है 7,499 रुपीस से, अब देखे कुछ लोग ऐसे हैं जो कि हर चीज पर complain करते हैं, अब ये एक budget smartphone है, और जो specifications है आपको high end नहीं मिलने वाला है, लेकिन अगर आप जो specifications इसमें दिया हुआ है, अगर हम आज से 5 साल पहले जो smartphones launch हुए थे, उनके साथ में comparison करें तो काफी अच्छा है, लेकिन आज के तारिक में advanced hardware आ गए है, तो उसके हिसाब से ये उतना powerful नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा, pricing है आप से काफी अच्छा है, और कुछ लोग ऐसे हैं, जो कि फिर भी complain करेंगे कि इसमें ये होना चाहिए था, इसमें वो होना चाहिए था, और यही लोग जब कोई premium level का smartphone या mid premium level का smartphone launch होता है, बड़ीया specifications के साथ में, तो complain करते हैं कि उसका प्राइजिंग है, वो साधा है, तो ऐसे लोगों के साथ में आप confused ना हो, अगर आप ये प्रड़क्ट खरीजना चाहते हैं, देखते रहें, तो ये है Poco C65 का box pack, made in India, और ये एक budget smartphone है, मुझे ये 8GB256GB वाला matte black color variant मिलावा है, की highlight से आपर mention किया हुआ है, और box के अं ये है SIM tray ejector pin, ये है कुछ booklets, ये है type C cable, ये है 5V 2A adapter, 10W adapter, लेकिन ये जो handset है, ये 18W fast charging support के साथ में आता है, तो अगर आपके पास fast charger है, उसे use करके इस handset को आप fast charge कर पाएंगे, ये handset triple slot के साथ में आता है, डिजाइन इसका बहुत ही बढ़िया है, यहाँ पर glossy finishing दिया और यहाँ पर matte finishing है, एक तरह से flat type का design है, और जो hand feel है ये भी काफी बढ़िया है, इसका जो display है ये काफी बढ़िया है, उसके कारण हो सकता है कि कुछ लोगों को ये जो phone है काफी बढ़ा लगे, लेकिन इस price में आपको मिल रहा है, जो कि अची चीज है, इसे आप काफी द phone type support और ये है speaker out wind, जो sim slot है वो यहाँ पर दिया हुआ है, इस handset पर बड़ा display आपको मिलता है, ये जो display है, ये 6.74 इंचिस का है, लेकिन ये HD plus resolution के साथ में आता है, इस पर corning gorilla glass 3 protection दिया हुआ है, और refresh rate के अगर बात करे, 90 hertz refresh rate support के साथ में आता है, तो बड़ा display plus 90 hertz refresh rate ये आप जादा वीडियो देखते हैं, तो ये smartphone अच्छा है लेकिन ये single speaker के साथ में आता है, और खास करके अगर आप वर्टिकल वीडियो देखते हैं, तो उसके लिए ये smartphone बहुत ही बड़िया है, और वैसे भी आज के तारीक में जादा करके जो लोग है, वो जादा करके जो शॉट वीडियो है या फिर जो रील से उसे देखते हैं, तो उसके लिए ये जो हैंसट है काफी बड़िया है, बड़े डिस्प्ले पर आपको काफी बड़िया experience मिलने वाला है, तो इस पोको फोन पर आपको ये default interface मिलने वाला है, और जो आइकन से ये रिखे, circular टाइप के icons है इसमें, ये सारे applications इसमें pre-installed है, कुछ applications को छोड़के, इसमें बहुत सारे unwanted games भी है, ये रेखें यहाँ पर, अगर आप चाहें तो इनहें यहाँ पर जाके अनिंस्टाल कर सकते हैं, ये MIUI 14 रन कर रहा है out of the box, और इसमें 256GB storage space दिया हुआ है, जो कि again काफी बढ़िया ह है, अब ये अलग अलग storage sizes और RAM sizes में available है, Android 13 पर based है, और detail specifications के बारे में जानकर ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा, इसमें 8GB RAM है, प्लस 4GB virtual RAM है, दिखें, virtual RAM जो होता है, इसमें ऐसा होता है, कि जो main RAM है, उसे जादा करके use किया जाता है, लेकिन जब main RAM है, वो use हो जाता है, तो उसके बाद में जो virtual RAM है, उसे use किया जाता है, यह वैसे ही है, जैसे कि for example आपके office में main लोग काम कर रहे हैं, और जब workload जादा होता है, और वो सारे के सारे लोग occupied है, तो जो inefficient लोग हैं, नए लोग जो हैं, उन्हें जो job हैं, उसे pass on किया जाता है, और जैसे ही जो efficient होग है, उन पर pass किया जाता है, तो इसका सबसे बड़ा advantage यह है कि काम चलता रहता है, कहीं पर भी रुकावट नहीं होती है, तो यही same concept virtual RAM का भी है, और यह काफी हद तक आपको बढ़िया performance भी देता है, enable करने के बाद आप देखेंगे कि जादर से जादर अप्लिकेशन सा background में रन कर पाएंगे, और यह Mediatek Helio G85 powered है, अब यह जो chipset है, यह नया नहीं है, और N2 benchmark score, यह देखें, यह है तकरीबन 2,050,000 के आसपास, जो कि OK type का है, वैसे 4,050,000 के आसपास होता तो इस पर आप बढ़िया तरीके से game खेल पाएंगे, लेकिन चेक करते हैं कि इस score में आप इस पर game खेल पाएंगे या नहीं, तो यह देखें, मैं इस पर यह World War 2 game खेल रहा हूं, जो कि अच्छा चल रहा है, इतने कम score पर भी, वैसे जो processor है, वो जितना जादा powerful होगा, उतना बढ़िया gaming experience आपको मिलने वाला है, और जो games है, वो high resolution में काफी smoothly चलने वाले है, यहां पर बहुत ही मामली सा lag है, लेकिन playable है, आप इस पर इस परकार के games खेल पाएंगे, वैसे यह जो game है, यह low resolution पर चल रहा है, लेकिन clarity अच्छी है, not bad, इस प्राइज में आपको gaming experience मिल रहा है, यह बड़ी बात है, अब जो camera का setup है, यह काफे interesting है, पीछे देखे, दो modules दिया हुआ है, इसमें 50 megapixel का triple AI camera setup है, और जो front camera है, वो 8 megapixel का है, camera में आप देख सकते हैं कि portrait का option दिया हुआ है, यहां से आप जो blur है, intensity, उसे change कर सकते हैं, photo mode आपको 1x, 2x का option मिलता है, maximum यह जा सकता है, अप टू 10x, लेकिन बहतर रहा कि आप 1x या 2x का option है, उसे use करें, जादा zoom in करेंगे, तो जो clarity है, वो इतना बड़िया नहीं आने वाला है, यह HDR support के साथ में भी आता है, और यहां पर देखिए, आपको यह सारे options भी मिलता है, video, यहां पर आप 1080p at 30fps में maximum videos shoot कर पाएंगे, time lapse का option दिया हुआ है, और night mode है, जिससे आप जो low light photography है, वो कर पाए shot, जो कि अच्छा है, not bad, इस प्राइज में, अगर आप zoom in करेंगे, तो इतना जादा clarity नहीं है, लेकिन अगर आप यह जो images है, इनने social networks पर share करेंगे, तो उसके लिए काफी अच्छा है, computer पर यह इतना जादा बड़िया नहीं दिखने वाला है, यह वाला जो outdoor shot है, यह अच्छा है, background blurring इसने काफी अच्छी तरीके से किया हुआ है, और यह long shot, यहाँ पर मैंने अलग-अलग filter options यूज किया है, look and feel चेंज करता है, try कीजिए, आपको amazing results मिल सकता है, लेकिन again, social networks पर share करने के लिए यह काफी अच्छा है, यह night shot, अगर आप zoom in करेंगे, देख सकत साथ में मिल सकता है, और यह है video जो कि मैं चल के record कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको stability का option नहीं मिलेगा, और आप maximum 1080p में videos record कर पाएंगे, अगे यह high-end smartphone नहीं है, budget smartphone है, तो camera quality इसकी average level की है, कुछ conditions में आपको above average shots मिल सकता है, handset का वजन 192 grams है, यह L1 wide wind support के साथ में आता है, brightness काफी अच्छा है, 450 nits, 600 nits peak brightness, TUV low blue light certification के साथ में आता है, flicker free certification भी दिया हुआ है, इसमें LPWDR4X RAM यूज किया गया है, और EMMC 5.1 storage है, यह 5000 mAh battery capacity के साथ में आता है, जो कि आपको अच्छा performance देते हम, यह 4GB 128GB या 6GB 128GB या फिर 8GB 256GB options में available है, maximum 16GB RAM तक यह support कर सकता है, with virtual RAM, तो 4GB 128GB का जो launch price है, वो है 8,499, offer price है 7,499, 6 128GB का है 9,499, offer price है 8,499, और 8GB 256GB का pricing है 10,999, और launch price है 9,999, आपको 1,000 रुपिस का instant discount मिल सकता है, ICICI credit और debit cards पर, और EMI transactions पर भी, यह smartphone आपको कैसा लगा, comments करके मुझे जरू बताईए, देखते रहे हैं,